नमस्कार Him रीडर यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपके लिए CONDUCTOR का मॉक टेस्ट लाए हैं। कल आपका CONDUCTOR का एग्ज़ाम है, तो उसके लिए आप सभी को बेस्ट विशेज। जैसा कि आप सबको पता है हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे और टू आवर्स का आपको टाइम मिलेगा और नेगेटिव मार्किंग भी होगी। उसके लिए प्रेस नोट भी कल आपने देख लिया होगा, प्रेस नोट नोटिस जारी किया था HPPSC ने। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो इनमें से शुद्ध शब्द कौन सा है? प्रतिष्ठा, प्रतिष्ठा, प्रतिष्ठा या फिर प्रतिष्ठा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? शुद्ध वर्तनी कौन सी होगी? प्रतिष्ठा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें। मॉक टेस्ट से आपको पता लग जाएगा आपकी तैयारी कितनी है और साथ ही साथ आपका रिवीजन भी हो जाएगा, चाहे फिर CONDUCTOR हो या फिर अन्य जो भी एग्ज़ाम है उनके लिए भी आपका रिवीजन हो जाएगा। दिगंबर का सही संधि विच्छेद क्या है? तो दिगंबर का सही संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन है दिक प्लस अंबर, बी दिक प्लस अंबर, सी दिग प्लस अंबर, डी दिक प्लस अंबर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी दिक प्लस अंबर, इसका सही संधि विच्छेद होगा। आप वीडियो कर वीडियो को पॉज करके भी खुद इसका आंसर दे सकते हैं और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सौ में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। उल्लंघन का सही संधि विच्छेद क्या है? तो इसका सही संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन बी इसका सही संधि विच्छेद होगा उत प्लस लंघन, इसका सही संधि विच्छेद होगा। राजपुत्र में कौन सा समास है? दिगु है, अव्ययीभाव है, द्वंद्व है या फिर तत्पुरुष है? तो राजपुत्र में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। जम जंगम का विलोम शब्द क्या होगा? अगम, दुर्गम, स्थावर या चंचल। तो जंगम का विलोम शब्द क्या होगा? जंगम का विलोम शब्द होगा स्थावर। ऑप्शन सी स्थावर। कुंदन का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? हेम, दुश्मन, मतंग। तो कुंदन का पर्यायवाची शब्द होगा हेम। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा हेम। बड़ा बनने की इच्छा रखने वाला के लिए एक शब्द। ऑप्शन ए है पदलोलुप, बी विवेकवान, सी चटुकार, डी महत्वाकांक्षी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा महत्वाकांक्षी। बड़ा बनने की इच्छा रखने वाला महत्वाकांक्षी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। शिव की जटाएं के लिए एक शब्द, काक, कलेवा या कातरे या फिर कपर्द। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी कपर्द।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तरंग तुरंग शब्द युग्म का सही विकल्प चुनिए। तो इनका सही विकल्प क्या होगा? लहर दुबला, दुबला घोड़ा या घोड़ा लहर या लहर घोड़ा। तो तरंग तुरंग का सही अर्थ क्या होगा? इसका सही अर्थ होगा लहर घोड़ा। तरंग क्या हुआ? लहर, और तुरंग हुआ घोड़ा। ऑप्शन बी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, लहर और घोड़ा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केर बेर का संग होना का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए दोनों अलग अलग, बी विपरीत स्वभाव वालों का साथ साथ रहना, सी भाग्य की बात, डी दयावान व निष्ठुर का साथ। केर बेर का संग होना का अर्थ है, केर बेर का संग होना का अर्थ है विपरीत स्वभाव वालों का साथ रहना। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, विपरीत स्वभाव वालों का साथ रहना। कान काटना मुहावरे का क्या अर्थ है? कटखाना होना, चतुर होना, मूर्ख होना, विनम्र होना। तो कान काटना मुहावरे का अर्थ है चतुर होना। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, चतुर होना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे इंग्लिश से हैं। 10 से 11 क्वेश्चन हमने हिंदी के किए, अब इंग्लिश के क्वेश्चन देखिए। ये खाली स्थान है, गिव मी सम राइस आएगा, few rice, a few rice या एनी राइस। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Give me some rice. Option A इसका राइट आंसर हो जाएगा, give me some rice. Next question देखिए, sheep grazing on the slope of the hill had gone away. तो शिप से पहले खाली स्थान में क्या आएगा? एनी, दी फ्यू, दिस या फिर मच। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? The few. The few sheep grazing on the slope of the hill had gone away. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा, दी फ्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, choose the word which is best express the meaning of given word. तो आपको वर्ड चुनने हैं जो इसका सही अर्थ, सही मीनिंग बताते हैं। कॉम्बैट का क्या होगा? ऑप्शन ए है fight, B conflict, C suit, D quarrel. तो कॉम्बैट का क्या होगा? कॉम्बैट का होगा फाइट। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा फाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लेमेंट का क्या होगा? कंडन, कंप्लेन, डिसग्रेस, कंसोल। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? कंप्लेन। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a person of good understanding, knowledge and reasoning power, उसको क्या कहते हैं? जिसकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो, नॉलेज हो उसको और अच्छी रीजनिंग पावर हो, उसको क्या कहेंगे? Option A expert, B snob, C intellectual, D literate. तो उसको क्या कहेंगे हम? उसको कहेंगे इंटेलेक्चुअल। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, इंटेलेक्चुअल।
One absorbed in his own thoughts and feelings rather than in things outside. जो अपनी फीलिंग और अपनी सोच को, थॉट्स को, विचारों को अपने तक ही रखता है, उसको क्या कहेंगे? स्कॉलर, इंट्रो, इंट्रोवर्ट, रिक्ल्यूज या फिर इंटेलेक्चुअल, उसको क्या कहेंगे? उसको कहेंगे इंट्रोवर्ट। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, इंट्रोवर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, What is the most appropriate antonym of the given word. तो आर्बिट्रेरी का एंटोनियम क्या होगा? डॉगमेटिक, डाइल्यूवियल, नॉनचैलेंट या फिर सिस्टेमेटिक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आर्टरी, आर्बिट्रेरी का एंटोनियम क्या होगा? सिस्टेमेटिक। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, What is the most appropriate antonym for the given word. Deter के लिए क्या एंटोनियम होगा? पेटुलेंट, एनकरेज, डेफिसिट या फिर ब्यूकोलिक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एनकरेज इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फाइंड करेक्टली स्पेल्ड वर्ड। तो आपको करेक्टली स्पेल्ड वर्ड के बारे में बताना है कि बुके की सही स्पेलिंग कौन सी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? B O U, B O U Q U E T. तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चिटरिंग का सही स्पेलिंग क्या होगी? करेक्टली स्पेल्ड वर्ड क्या होगा? तो ध्यान से देखिए क्या होगा इसका करेक्टली स्पेल्ड वर्ड। इसकी करेक्ट स्पेलिंग होगी C H A double T E R I N G, C H A double T E R I N G. Option C इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Cleanliness, physical exercise, rest and sleep are part of. तो पर्सनल हाइजीन से क्वेश्चन आ गए, तो इसमें क्या भरेंगे हम? इसमें ऑप्शन कौन सा सही होगा? इसमें ऑप्शन सही होगा personal hygiene, option C. Cleanliness, physical exercise, rest and sleep are part of personal hygiene. Next question देखिए, the world health day is celebrated on. तो विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए एक मार्च, बी सात अप्रैल, C six October, D tenth December. तो कब मनाया जाता है वर्ल्ड हेल्थ डे? सात अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following disease is also called as salmonella enterica serotype typhi. Option A typhoid, B malaria, C diarrhoea, D yellow fever. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा typhoid. Option A right answer हो जाएगा। The disaster management act was made in, तो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट आपदा प्रबंधन एक्ट कब बनाया गया था? 2006 में, 2003, 2005 या 2009 में? तो ये बनाया गया था 2005 में। मैं जल्दी जल्दी से क्वेश्चन बोलूँगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। अगर आपको धीरे से तो सुननी है तो आप वीडियो की स्पीड भी कम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डिजास्टर मैनेजमेंट इंक्लूड मिटिगेशन या फिर रिकंस्ट्रक्शन या rehabilitation, all of the above. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा all of the above. Disaster management में ये सब कुछ आता है। The national disaster management authority NDMA is headed by, तो एनडीएमए किसके द्वारा हेडेड की जाती है? Prime minister of India, president या गवर्नर ऑफ स्टेट या चीफ मिनिस्टर ऑफ स्टेट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा prime minister of India. Next question देखिए, Bhopal gas disaster is a kind of, तो जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी वो किस प्रकार की आपदा थी? नेचुरल डिजास्टर थी, मैन मेड थी या टेररिस्ट अटैक था या नन ऑफ द अबव. तो भोपाल गैस त्रासदी जो थी वो कौन सी थी? वो मैन मेड डिजास्टर थी। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। कंप्लीट द स्लोगन, तो इस स्लोगन को हम पूरा करेंगे तो इसके बीच में क्या आएगा? इसके बीच में क्या आएगा? इसके बीच में आएगा टू डेज, ट्वेंटी नाइन्थ का question, today's humans are future citizen of citizen of the countries. Option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। CONDUCTOR शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई? हिंदी से, इंग्लिश से, लैटिन से या फ्रेंच से? तो CONDUCTOR शब्द की उत्पत्ति इंग्लिश से हुई। एचआरटीसी का गठन कब हुआ? 2 अक्टूबर 1974 या 2 जनवरी 1972 या फिर 4 जनवरी 1961 या 5 मई 1995। तो एचआरटीसी का गठन हुआ 2 अक्टूबर 1974। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एचआरटीसी स्मार्ट कार्ड बनवाने की कीमत क्या है? पचास रुपये, पच्चीस रुपये, पैंतालीस रुपये या सौ रुपये? तो एचआरटीसी स्मार्ट कार्ड बनाने की जो कीमत है वो है पचास रुपये। एचआरटीसी स्मार्ट कार्ड कितने वर्ष तक वैलिड होता है? ऑप्शन ए है दो वर्ष, पाँच वर्ष, तीन वर्ष या आठ वर्ष। तो एचआरटीसी स्मार्ट कार्ड जो है वो दो वर्ष तक वैलिड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, thirty fifth question, HRTC green card योजना के तहत कितने प्रतिशत छूट दी जाती है? तो एचआरटीसी ग्रीन कार्ड योजना के तहत कितनी छूट दी जाती है? पच्चीस प्रतिशत की छूट दी जाती है। क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको ध्यान से देखिएगा। एचआरटीसी और उसकी जो भी हिमाचल पथ परिवहन की योजनाएं हैं, वेबसाइट है, उनसे जुड़े काफ़ी क्वेश्चन आएंगे। एचआरटीसी में वरिष्ठ नागरिकों के लिए समान कार्ड बनवाने के लिए कितनी आयु जरूरी है? साठ वर्ष, पचपन वर्ष, सत्तर वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष। तो कितनी आयु जरूरी है इसके लिए? साठ वर्ष आयु होना जरूरी है। एचआरटीसी शौर्य अवार्ड विजेताओं को किराए में कितने प्रतिशत छूट दी जाती है? एचआरटीसी शौर्य अवार्ड विजेताओं को कितनी छूट दी जाती है? ऑप्शन ए है सौ प्रतिशत, बी पचास प्रतिशत, सी साठ प्रतिशत, डी बीस प्रतिशत। तो सौ प्रतिशत छूट दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोटर वाहन में परिवर्तन किस धारा के अंतर्गत प्रदान किया जाता है? धारा बावन, धारा चौदह, धारा साठ या इनमें से कोई नहीं। मोटर वाहन में परिवर्तन धारा बावन के तहत किया जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ड्राइविंग लाइसेंस का नवीनीकरण किसके अंतर्गत प्रदान किया जाता है? ऑप्शन ए धारा पंद्रह, बी धारा धारा सोलह, सी धारा सत्रह, डी धारा दस। तो ड्राइविंग लाइसेंस में परिवर्तन धारा, ड्राइविंग लाइसेंस में जो नवीनीकरण है वो धारा किसके पंद्रह के तहत किया जाता है नवीनीकरण। घाव को जल्दी भरने में क्या सहायता करता है? Vitamin C, vitamin B, vitamin D, vitamin A. तो विटामिन सी घाव को जल्दी भरने में सहायता करता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जब घायल व्यक्ति के घाव से खून बह रहा हो तो उसे कैसे रोकें? घाव पर दबाव डालकर, पट्टी बांधकर या इनमें से कोई नहीं। तो घाव पर दबाव डालकर, जब हमारे पास कुछ ना हो तो घाव पर दबाव डालकर सबसे पहले उसको हम रोकेंगे। एचआरटीसी कितने प्रतिशत से अधिक दिव्यांग व्यक्तियों को एक प्रदेश के भीतर भीतर निःशुल्क यात्रा की सुविधा प्रदान करती है? तो कितने प्रतिशत जो दिव्यांग व्यक्ति होते हैं, मतलब कितने प्रतिशत रूप से अगर व्यक्ति दिव्यांग है तो उसको फ्री सहायता प्रदान, फ्री यात्रा प्रदान की जाती है? सत्तर प्रतिशत अगर वो व्यक्ति दिव्यांग है तो। The principle of GPS positioning, तो प्रिंसिपल ऑफ जीपीएस पोजिशनिंग किस पे कार्य करता है, क्या करता है? ट्रांसपोजिशन, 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 रेडिएशन, इंटरसेक्शन या एनालिटिकल रिजेक्शन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा? एनालिटिकल रिजेक्शन। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। The science of studying human behaviour is called, तो मनुष्य के बिहेवियर को जो स्टडी करती है उस साइंस को क्या कहते हैं? सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी, फिलोसफी या नन ऑफ these. तो उसको क्या कहेंगे? उसको साइकोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, साइकोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a person who has an intelligence that is lower than normal is less than bored by which of these types of work? Continuous, daily, repetitive या ऑल ऑफ the above. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रेपिटेटिव। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। What is caused as a result of our modern life and to cope with the anxiety due to डिस्ट्रेस, यूस्ट्रेस, डिप्रेशन या फिर नन ऑफ the above. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डिस्ट्रेस। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा distress. How many compression and breath should you do for each cycle of CPR? तो जब हम सीपीआर देते हैं तो कितने कंप्रेशन और कितने ब्रेथ देनी पड़ती है, कितनी इस साइकिल में कितनी ब्रेथ और कंप्रेशन देनी पड़ती है। ऑप्शन है पंद्रह कंप्रेशन टू ब्रेथ या फिर थर्टी कंप्रेशन फाइव ब्रेथ या फिर थर्टी कंप्रेशन टू ब्रेथ या फिर फिफ्टीन कंप्रेशन फाइव ब्रेथ। तो इसका राइट आंसर होगा thirty compression two breath. Option C इसका राइट आंसर होगा thirty compression two breath. Caste and kinship in Kangra के लेखक कौन है? JP Perry, GT Khosla, M S Randhawa या पी चिटबुड। तो caste and kinship in Kangra के लेखक हैं जेपी पेरी। यहाँ से हिमाचल जी के क्वेश्चन शुरू हो गए, तो इनको भी आप ध्यान से देखिएगा। Cultural heritage of the Himalayas के लेखक कौन है? B S Ohri, K L Vaid, S S Shashi, M Seth. तो कल्चरल हेरिटेज ऑफ हिमालयाज के लेखक हैं कौन है इसके लेखक? इसके लेखक हैं के एल वैद। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र के सवौर गांव में शिव गुफा स्थित है? तो करसोग के सवौर गांव में शिव गुफा स्थित है। किन्नौर जिले की किस तहसील में तरांडा देवी का मंदिर स्थित है? निचार में, सांगला में, मूरंग में या कल्पा में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा निचार। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा निचार। कुनाल पथरी मंदिर किस जिले में स्थित है? कुल्लू, मंडी, शिमला, कांगड़ा। तो कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन डी कुनाल पथरी मंदिर कांगड़ा जिले में स्थित है। 1948 में जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ तो कौन सा जिला क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा था? मंडी, सिरमौर, महासू या फिर चंबा? तो महासू सबसे बड़ा था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा महासू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 1948 में जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ तो उसका कौन सा जिला दो रियासतों को मिलाकर बनाया गया? सिरमौर, महासू, मंडी या फिर चंबा? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा मंडी। मंडी जिला जो था दो रियासतों को मिलाकर बनाया गया। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा फल संस्करण कारखाना कहाँ है? फ्रूट प्रोसेसिंग यूनिट कहाँ पर है? Option A Baddi, B Solan, C Parwanoo, D Barotiwala. Option C Parwanoo इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रदेश को कौन सी नींबू उत्पादन के लिए कौन सी घाटी जो है, प्रदेश की कौन सी घाटी नींबू उत्पादन के लिए सर्वोच्च है? ऑप्शन ए रावी घाटी, बी शिवालिक घाटी, सी बसपा घाटी, डी सतलुज घाटी। तो नींबू उत्पादन के लिए शिवालिक घाटी सबसे अच्छी है, यहाँ पर सर्वाधिक नींबू उत्पादन होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मंडी जिले में पाई जाने वाली संतरोजा एवं मैरिकोजा किसमें किस फल से संबंधित हैं? पलम से, आड़ू से, खुमानी से, सेब से। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पलम से। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो। भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान भवन किस पहाड़ी पर स्थित है? ऑप्शन ए डिंगू पहाड़ी, बी ऑब्जर्वेटरी पहाड़ी, सी चैडविक पहाड़ी, डी स्नोलाइन पहाड़ी। तो भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान ऑब्जर्वेटरी पहाड़ी पर स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंग्रेजों ने शिमला में किस वर्ष गेयटी थिएटर खोला? 1897, 1847, 1887 या फिर 1901। तो कब खोला था गेयटी थिएटर अंग्रेजों ने? अंग्रेजों ने गेयटी थिएटर खोला था 1887। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबा रियासत के राजा ने किस वर्ष अपनी रियासत के लगभग सारे वन पट्टे पे दे दिए? अठारह में, अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ छियालीस या अठारह सौ चौंसठ। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अठारह सौ चौंसठ ईस्वी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबा के किस राजा ने अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी के आसपास अपने बेटे श्याम सिंह के हक में गद्दी छोड़ दी और दस्तबरदार हो गया? श्री सिंह, जीत सिंह, गोपाल सिंह या फिर चढ़त सिंह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा गोपाल सिंह, ऑप्शन सी। योगी चरपटनाथ किसके गुरु थे? तो योगी चरपटनाथ किसके गुरु थे? साहिल बर्मन के गुरु थे, ऑप्शन सी। निम्न में से कौन कुल्लू रियासत की राजधानी नहीं रही? Option A Samsi, B Jagat Sukh, C Nagar, D Sultanpur. तो शमसी कुल्लू रियासत की राजधानी नहीं रही। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा शमसी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुल्लू रियासत का संस्थापक कौन था? अजबर सेन, बिहंग मणिपाल, बसंतपाल या फिर सुशर्मचंद। तो कुल्लू रियासत का संस्थापक था बिहंग मणिपाल। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा बिहंग मणिपाल। निम्न में से कुल्लू रियासत की प्राचीनतम राजधानी स्थित है नगर, सुल्तानपुर, कुल्लू या फिर कालसी। तो कुल्लू रियासत की प्राचीनतम राजधानी कौन सी थी? ये थी नगर। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा नगर। ततारपुर रियासत किस महाराजा, किस वर्ष महाराजा रणजीत सिंह के अधीन आई? 1709 एडी, 1799, सत्रह सौ उनासी, अठारह सौ नौ। तो किस वर्ष आई ततारपुर रियासत, किस वर्ष महाराजा रणजीत सिंह के अधीन आई? ये आई महाराजा रणजीत सिंह के अधीन 1809 ईस्वी में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यमुना नदी किस स्थान पर हिमाचल प्रदेश से निकलकर हरियाणा में प्रवेश करती है? नाहन, ताजेवाला, पौंटा साहिब या फिर खोदरी माजरी। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा ताजेवाला। गिरिगंगा किस स्थान पर यमुना नदी में विलय होती है? ताजेवाला, खोदरी माजरी, रामपुर घाट या बंगाल। तो गिरिगंगा किस स्थान पर यमुना नदी में विलय होती है? ये होती है रामपुर घाट में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा Rampur Ghat. Which of the following pass has been created by the Indus river? तो इंदस रिवर के द्वारा कौन सा पास दर्रा क्रिएट किया गया है? रोहतांग दर्रा, नाथुला पास, बारालच्चा पास या बनिहाल पास। तो इसका राइट आंसर होगा बनिहाल पास। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा Banihal pass. Which of the following imaginary line almost divide India into two equal part? तो कौन सी इमेजिनरी लाइन इंडिया को दो भागों में बांटती है? Equator, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn या फिर आर्कटिक सर्कल। तो सेवनटीन क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Tropic of Cancer. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा Tropic of Cancer. Next question देखिए, which of the following water bodies is the home of Lakshadweep? Arabian Sea, Bay of Bengal, Indian Ocean, Atlantic Ocean. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अरबियन ओशन। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Which of the following region supports the Karewa formation? तो कारेवा फॉर्मेशन को कौन सपोर्ट करता है? नॉर्थ ईस्टर्न हिमालयाज या हिमाचल उत्तरांचल हिमालय या ईस्टर्न हिमालय या कश्मीर हिमालय। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कश्मीर हिमालयाज, इसका राइट आंसर हो जाएगा। Where is the Loktak lake situated? तो लोकटक झील कहाँ पर है? केरला में, उत्तरांचल में या मणिपुर में या राजस्थान में? तो ये मणिपुर में है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा मणिपुर में। Which of the following water body separate the Andaman from the Nicobar? तो कौन सी कौन सी वाटर बॉडीज जो है अंडमान को निकोबार से अलग करती है? ग्यारह degree channel, Gulf of Mannar या दस डिग्री चैनल या अंडमान सी। तो इसका राइट आंसर होगा ten degree channel. Option C इसका right answer ten degree channel. Which of the following river flows in a rift valley? तो रिफ्ट वैली में कौन सी, इनमें से कौन सी नदी बहती है? सोन नदी, यमुना नदी, नर्मदा नदी या फिर लूनी नदी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी। ऑप्शन सी नर्मदा नदी। Which of the following longitudes is the standard meridian of India?
69 degree 30 minute east या 75 डिग्री 30 मिनट ईस्ट या फिर 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट या फिर 90 डिग्री 30 मिनट ईस्ट। तो इसका राइट आंसर होगा 82 degree 30 minute east, option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। Consider the following statement is are related to the storm during the hot weather season. Mango shower since the rain shower are good for the mango tree occur along the coast of Kerala या फिर Loo is the name given to the hot dry wind that blow in the northern plain. It is very common in Punjab, Haryana, western Uttar Pradesh called Andhi, Uttar Pradesh and Bihar called Aandhi. तो which of the statement is is are correct. इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल Him Reader पर मिल जाएगी। इसकी पीडीएफ हमने पहले ही अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दी है ताकि आप खुद से प्रैक्टिस कर सकें, तो वहाँ पर जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। Which of the above is correct, तो इसको आप पीडीएफ से ध्यान से पढ़ लीजिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेवन सेवेंटी एट्थ क्वेश्चन का इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा C, both one and two are, both one and two are correct. Next question देखिए, consider the following statement is are about south western monsoon. तो साउथ वेस्टर्न मानसून के लिए इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? The bulk of rainfall is received during the season is almost every part of India except Tamil Nadu. Blossom shower with the shower, coffee flower blossom in Karnataka and nearby area. Which of the above statement is are correct? Option A only one, B only two, C both one and two, D neither one और टू। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन का इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा ओनली वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following places receive the highest rainfall in the world? Silchar, Cherrapunji, Mawsynram, Guwahati. तो कहाँ पर सब सर्वाधिक वर्षा होती है? मौसिनराम में सर्वाधिक वर्षा होती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। What is the local name of the wind blowing in the northern plain during summer? तो नॉर्थन रीजन में जो वायु चलती है, हवा चलती है, उसको क्या, गर्मियों में जो हवा चलती है उसको क्या कहते हैं? काल बैसाखी, ट्रेड विंड्स, लू या नन ऑफ these. तो उसको हम लू कहते हैं, option C. Which of the following region of rainfall during winter in northern part of India?
इनमें से कौन सा वर्षा का कारण है सर्दियों में north western part of India में? साइक्लोनिक डिप्रेशन या फिर वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस या फिर रिट्रीटिंग मानसून या फिर साउथ वेस्ट मानसून। तो एटी फोर्थ, एटी थर्ड का राइट आंसर क्या होगा? एटी थर्ड का राइट आंसर होगा वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। विंटर में जो नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में बारिश का कारण है वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस हैं। एटी फोर्थ क्वेश्चन देखिए, the river Narmada originates from, तो नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? सतपुड़ा रेंज से या अमरकंटक से या ब्रह्मगिरी से या फिर स्लोप ऑफ वेस्टर्न घाट। तो नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? ये अमरकंटक से निकलती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा Amarkantak. Which of the following lake is a salt water lake? Sambhar, Wular, Gobind Sagar या रेणुका। इनमें से खारे पानी की झील कौन सी है? तो सांभर जो है वो खारे पानी की झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the highest peak in the Eastern Ghat is, तो ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनाईमुड़ी या महेंद्रगिरी या कंचनजंगा या खासी। तो ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची चोटी है महेंद्रगिरी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा महेंद्रगिरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which king started the organisation of Kumbh fair at Allahabad? तो इलाहाबाद में कुंभ का मेला किसने शुरू किया था? हर्षवर्धन ने या ध्रुव सेना ने या फिर नरसिंह वर्मन ने फिर या अकबर ने? तो हर्षवर्धन ने कुंभ का मेला इलाहाबाद में शुरू किया था। Who was the first Indian ruler who had territory outside India? Ashoka या चंद्रगुप्त मौर्य या कनिष्क या फिर हुविष्का। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा कनिष्क। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा Kanishka. Who was the author of Kitab ul Hind? Abu Said, Abu Fazl Firdausi या अलबरूनी। तो किताब उल हिंद किसके द्वारा लिखी गई थी? ये अलबरूनी के द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा अलबरूनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, What is twenty third March third March in India? Bhagat Singh birthday, Shivram Rajguru birthday, Sukhdev Thapar birthday या शहीदी दिवस। तो ट्वेंटी थर्ड मार्च इंडिया में क्या होता है? शहीदी दिवस होता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Which of the following act was the revision of vernacular act? तो वर्नाकुलर एक्ट का रिवीजन इनमें से कौन सा था? ये था इंडियन प्रेस एक्ट 1910।
Which of the following taxes are imposed and collected by the state government? State duty, sale tax, land revenue या ऑल ऑफ the above. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ the above. ये सारे टैक्स जो है स्टेट द्वारा लिए जाते हैं। फिर स्टेट ड्यूटी हो गया, सेल टैक्स हो गया, लैंड रेवेन्यू हो गया। Which of the following article deal with the election of vice president? तो वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन से कौन सा आर्टिकल डील करता है? आर्टिकल 64, आर्टिकल 68, आर्टिकल 66 या आर्टिकल 62? आर्टिकल 66 इसका राइट आंसर हो जाएगा। The prime minister is appointed by which one of the following? तो प्राइम मिनिस्टर को कौन अपॉइंट करता है? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया या प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया? तो इसका राइट आंसर होगा president of India, option B. Which of the following is responsible for the depletion of ozone layer? तो ओजोन लेयर के डिप्लेशन के लिए इनमें से कौन सा कारक उत्तरदायी है? सी एफ सी या ऑक्सीजन, एस ओ टू या फिर सी ओ टू? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट देखिए, आगे हम मैथ्स के क्वेश्चन करेंगे। जैसा कि सिलेबस में दिया था कि आपसे मैथ्स भी पूछा जाएगा और एक दो शायद रीजनिंग के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाएं। तो चलिए देखते हैं मैथ्स के question. A B and C share the profit in the ratio of तीन रेशो पाँच रेशो सात। If the gain is twenty forty then C share is. A और बी शेयर करते हैं प्रॉफिट को तीन रेशो पाँच और सात रेशो में। अगर लाभ जो है वो 2040 है तो सी का शेयर कितना होगा? तो हम इनको ऐड कर देंगे three plus five plus seven, ये हो गया हमारे पास कितना, ये हो गया हमारे पास पंद्रह। तो हमने किसका शेयर निकालना है? सी का। सी क्या है? सी का शेयर कितने में शेयर करता है प्रॉफिट वो? सात, थ्री रेसो फाइव रेसो सेवन। तो सी का शेयर निकालेंगे तो पंद्रह बटा सात आ जाएगा और लाभ कितना है? बीस सौ चालीस इंटू बीस सौ चालीस। तो इससे हमारा आंसर कितना आ जाएगा? नाइन फिफ्टी टू आ जाएगा। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइन फिफ्टी टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if A ratio B equal to two ratio three and B ratio C equal to four ratio five then C ratio A is equal to, तो फिर सी अनुपात ए कितना होगा? ऑप्शन ए है फिफ्टीन रेसो एट, बी है ट्वेल्व रेसो टेन, सी है एट रेसो फाइव, डी है एट रेसो फिफ्टीन। तो इसको किस तरह से करेंगे हम? ए रेसो बी यानी कि ए बटा बी कितना हो जाएगा? ए बटा बी हो जाएगा दो बटा तीन और बी रेस बी अपॉन सी कितना हो जाएगा? चार बटा पाँच ये हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसको करेंगे। अब इनको हम क्या करेंगे, इनको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, दो बटा तीन इंटू चार बटा पाँच। तो ये किस तरह से हो जाएगा, ये हो गया आपका फोर इंटू टू आ गया आठ और फाइव इंटू थ्री आ गया पंद्रह, एट अपॉन फिफ्टीन ये हो गया, ए अपॉन सी हो गया कितना, एट अपॉन फिफ्टी।
ए रेसो सी हो गया A upon A ratio C हो गया एट अपॉन फिफ्टी। तो सी रेसो ए कितना हो जाएगा, सी रेसो ए हो जाएगा पंद्रह बटा आठ, सी रेसो पंद्रह बटा आठ। तो इसको ध्यान से देखिएगा, हमने इसको कुछ नहीं किया, मल्टीप्लाई किया, पंद्रह बटा आठ हो जाएगा। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो गया fifteen ratio eight. Next question देखिए, the simple interest on five hundred for six year at five percent per annum is. तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर सिंपल इंटरेस्ट छः साल के लिए पाँच प्रतिशत की दर से कितना होगा? ऑप्शन ए दो सौ पचास, बी एक सौ पचास, सी एक सौ चालीस, डी एक सौ बीस। तो देखिए सिंपल इंटरेस्ट का क्या फार्मूला होता है। सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला होता है P into R into T upon hundred. ये हो गया सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला। तो हमारे पास प्रिंसिपल अमाउंट कितना है, फाइव हंड्रेड है, और रेट क्या है, परसेंटेज क्या है, मतलब जो ब्याज की दर है वो क्या है, वो पाँच है, और टी टाइम यानी टाइम है हमारे पास सिक्स ईयर, तो अपॉन हंड्रेड। तो पाँच सौ, पाँच सौ into five into six, formula क्या था सिंपल इंटरेस्ट का, P into R into T. तो P हमारे पास फाइव हंड्रेड, आर फाइव और टाइम जो है सिक्स, तो five hundred into five into six divide by hundred, ये तो कितना आ जाएगा, एक सौ पचास से आ जाएगा। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, A and B finish a job in twelve days while A B and C can finish in eight days. A और बी जो है कार्य को बारह दिन में करते हैं और ए और बी और सी कार्य को आठ दिन में करते हैं। अगर सी अकेला करेगा इस काम को तो कितने दिन में इस काम को करेगा? तो देखिए ए और बी जो है काम को करते हैं बारह दिन में, तो एक बटा बारह, और ए बी और सी काम को करते हैं कितने, आठ दिन में, तो ये कितना हो गया, ये हो गया एक बटा आठ, ये हो गया। तो इनको हम किस तरह से लिख, तो सी कितने दिन में करेगा इस कार्य को, तो सी कितने दिन में करेगा इस कार्य को, तो एक बटा आठ माइनस एक बटा बारह, तो इसका हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे, जो इसका डिनोमिनेटर है इसका हम एलसीएम ले लेंगे, आठ और बारह का एलसीएम ले लेंगे, जो कितना आएगा वो आएगा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा। फिर आठ से इसको हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, कितना आया तीन, तीन माइनस बारह से कितना आया, बारह से बारह दूना चौबीस, तो ये आ गया दो, दो से इसको एक को मल्टीप्लाई करेंगे आ गया दो, तो कितना आया तीन माइनस दो अपॉन एक, कितना आया एक बटा चौबीस, तीन माइनस दो एक और नीचे चौबीस ही है, तो आया एक बटा चौबीस। तो यानी कि सी उस कार्य को करने में कितना दिन लेगा, वो चौबीस डेज इस कार्य को करने में लेगा। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन देखिए, The circumference of a circle is 352 metre, then area in metre square is. अब सरकमफ्रेंस है सर्कल का तीन सौ बावन, तो एरिया कितना होगा? तो आपको पता ही है सरकमफ्रेंस का क्या फॉर्मूला है, टू पाई आर इसका फॉर्मूला है और सरकमफ्रेंस हमारे पास दिया है, तो दिया है तो तीन सौ बावन equal to two pi r. तो क्या होगा, हम आर की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे। जब आर की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी तो हम एरिया का फॉर्मूला लगा देंगे। एरिया का फॉर्मूला क्या है आप सबको पता ही है, पाई आर स्क्वायर फार्मूला है एरिया ऑफ सर्कल का, तो वो हम लगा देंगे। आर की वैल्यू हमने ऊपर से निकाल ली है तो आर की वैल्यू फिर हम इसमें पुट कर देंगे। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, फिर राइट आंसर आ जाएगा इसका नाइन एट फाइव सिक्स, इसका राइट आंसर आ जाएगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा इस तरह से। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और जल्दी ही जैसे ही एडवर्टाइजमेंट आ जाती है पटवारी क्लासेस हम शुरू कर देंगे और बिल्कुल डिटेल में हम क्लासेस शुरू करेंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम एमसीक्यू ही करेंगे, बिल्कुल थ्योरी और कंसेप्ट भी आपको करवाया जाएगा। तो जुड़े रहिए हमारे साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।